Hello friends, welcome to my YouTube channel learning station. आज मैं जिस टॉपिक के बारे में डिस्कस करने जा रहा हूँ वो है original and development of art in India. तो शुरू करते हैं। सबसे पहले आर्ट। आर्ट होता क्या है? Art is an expression. Art एक अभिव्यक्ति है किसकी? थॉट्स की, हमारे विचारों की, हमारे इमोशंस की, हमारी फीलिंग्स की, हमारी इंस्टीट्यूशंस की। इंस्टीट्यूशंस हमारी अंतर्ज्ञान, हमारी डिज़ायर्स की, हमारी इच्छाओं की। शेयरिंग एक्सपीरियंसेस, हमने क्या एक्सपीरियंस किया है उसे हम अपनी आर्ट के माध्यम से दूसरों को बताते हैं। मीन ऑफ कम्युनिकेशन, अपने थॉट्स को दूसरों तक पहुंचाते हैं। अगर हम आर्ट के मीनिंग के बारे में देखें कि ये आर्ट आई कहाँ से, ये वर्ड आर्ट आया कहाँ से है, तो ये दो भाषाओं, एक संस्कृत से आया है। संस्कृत में देखें तो आर्ट को बोलते हैं कला। जो कला शब्द है ये डिराइव्ड हुआ है संस्कृत के वर्ड कल से, जिसका मतलब होता है इंस्पायर और टू गिव प्लेजर, मतलब जिससे हमें आनंद की प्राप्ति हो। और दूसरा है ग्रीक वर्ड जो आया है अर्थ से, जिसका मतलब क्या है, विच मीन्स टू क्रिएट, मतलब कि कुछ क्रिएट करना, कुछ बनाना। अभी हम आर्ट जिसके बारे में आज पढ़ेंगे वो दो तरह की आर्ट के बारे में पढ़ेंगे, visual आर्ट और performing आर्ट। तो visual आर्ट क्या होती है? The art which can be seen, touched and felt. जिस आर्ट को हम देख सकते हैं, हम छू सकते हैं और महसूस कर सकते हैं। इसमें क्या हुआ है, आर्टिस्ट दूसरे मटेरियल का यूज़ करके अपनी आर्ट को दर्शाता है, अपना मैसेज कन्वे करता है। फॉर एग्जांपल पेंटिंग, जिसमें कलर्स का यूज़ करके जो आर्टिस्ट है वो अपना मैसेज कन्वे करता है। दूसरी है performing आर्ट। तो performing आर्ट क्या होती है, ये ऑडियंस के लिए परफॉर्म की जाती है कि इस पर उनका visual इम्पैक्ट, ऑडियंस पर visual इम्पैक्ट कैसे पड़ता है उसका। तो जो इसमें आर्टिस्ट हैं वो अपना मैसेज कन्वे करते हैं अपनी बॉडी की मूवमेंट से, मीन्स डांस करके, अपनी वॉइस से, अपने एक्सप्रेशन से, drama से। इसकी एग्जांपल्स देखें तो वो है डांस, drama, म्यूज़िक और पपेट्री। ये पपेट्री होता है वो क्या बोलते हैं उसको, कठपुतली। कठपुतलियों का नाच करते हैं ना, drama टाइप ही होता है ना, उसमें हम कठपुतलियों को डबाते हैं, हमारी कला होती है वो। उसके बाद करते हैं शुरू ORIGIN OF ART। तो आर्ट के ORIGIN के बारे में सबसे पहले हम देखते हैं पेंटिंग का ORIGIN। तो अगर हिंदू मान्यताओं के अनुसार देखें तो अगर इंडियन मैथोलॉजी क्या कहती है कि जो पेंटिंग है इसके जो फाउंडर है वो विष्णु जी हैं। एक स्टोरी है कि एक निम्फ थी, निम्फ होता है अप्सरा, उर्वशी, वो बहुत सुंदर थी। वो क्या थी, ऋषि मुनियों की तपस्या भंग करती थी, उसकी सुंदरता की तरफ वो आकर्षित हो जाते थे और उनकी तपस्या भंग हो जाती थी। तो जो विष्णु जी थे, उन्होंने उसे देखा नहीं था। उन्होंने उसे बिना देखे ही उसकी जो आकृति है, उसको जो स्केच है, अपनी थाइस पे बनाया था। तो वो माना जाता है कि वो सबसे पहली पेंटिंग थी जो आई थी। उसके बाद अगर भगवत पुराण की माने तो एक चित्रलेखा थी और उसकी फ्रेंड थी उषा। जो उषा थी वो बानासुर की बेटी थी। ये एक स्टोरी है, आप इसमें लिख सकते हो कि ORIGIN ऑफ पेंटिंग हमारी हिंदू में मिथोलॉजी या फिर इंडियन मिथोलॉजी के अनुसार ऐसा है। तो जो उषा थी वो बानासुर की बेटी थी। उषा को एक दिन सपना आया, सपने में उसने क्या एक राजकुमार देखा। राजकुमार बहुत सुंदर था और उसे वो पसंद आ गया, परंतु सपना आखिर टूटना ही था, तो वो सपना टूट गया, उसे जाग आ गई। तो वो बड़ी उदास हुई कि ये मेरा सपना था, वो ऐसे लग रहा था उसे कि वो रियल लाइफ में उसके साथ है। तो उसने चित्रलेखा को बताया कि मुझे ऐसे ऐसे सपना आया, पता नहीं वो राजकुमार एक्चुअल में है भी या नहीं, या मेरी अपनी कल्पनाएँ थी। तो चित्रलेखा ने कहा कि तू मुझे बता, मैं उसे उसका चित्र बनाने की कोशिश करती हूँ। तो जब जैसे जैसे उसने उसकी फीचर्स बताई उषा ने, तो चित्रलेखा ने उसको एग्जैक्टली बना दिया और वो कौन था? अनिरुद्ध था। तो माना जाता है कि वो भी पेंटिंग का ORIGIN था। अभी हम बात करते हैं ORIGIN ऑफ डांस। तो इंडियन मिथोलॉजी के अनुसार जो डांस का ORIGIN है, उसका डिस्कवर है, वो भगवान ने किया था। इसमें लॉर्ड शिवा को इसका फाउंडर माना जाता है, क्रिएटर माना जाता है डांस का। लॉर्ड शिवा का जो तांडव है उससे हम भलीभांति अवगत है कि तांडव, लॉर्ड शिवा का तांडव हमने देखा है, सीरियल्स में देखा है। उसके बाद है माता पार्वती। माता पार्वती का है लस्या डांस, ये जो आजकल मणिपुरी डांस के नाम से जाना जाता है। उसके बाद है श्री कृष्ण। आपने देखा होगा कि श्री कृष्ण की रासलीलाओं के बारे में सुना होगा आपने, तो वो रासलीला भी एक डांस की फॉर्म थी, तो माना जाता है कि वो भी एक ORIGIN था डांस का। उसके बाद है लॉर्ड ब्रह्मा। जो ब्रह्मा जी है उन्होंने ऑर्डर किया था भरत मुनि जी को कि डांस को क्या है, कोडिफाइड करो, डांस, म्यूजिक और DRAMA को, मीन्स इसको अरेंज करो एक सिस्टमेटिक वे में। कोडिफाइंग होता है सिस्टमेटिक वे में अरेंज करना। तो जो ब्रह्म मुनि जी है, भरत मुनि जी है, उन्होंने नाट्य शास्त्र जो उनका टेक्स्ट है, जो सबसे ओल्डेस्ट टेक्स्ट है रिलेटेड टू performing art, उसमें उन्होंने इसके बारे में व्याख्या की है। उसके बाद हम बात करते हैं ORIGIN ऑफ म्यूज़िक। तो म्यूज़िक का ORIGIN देखें तो सरस्वती जी को म्यूज़िक की देवी बोला जाता है, संगीत की देवी। तो सरस्वती जी के हाथ में वीणा होती है जो एक म्यूज़िक इंस्ट्रूमेंट है, तो माना जाता है कि वहाँ से ORIGIN हुआ था म्यूज़िक का। अभी ब्रह्मा जी है, जो ब्रह्मा जी ने क्रिएट किया था मृदंग, मृदंगम, मृदंगम जिसे बोलते हैं ढोलक। तो ढोलक का किसने बनाया था सबसे पहले? ब्रह्मा जी ने। और शंख बनाया था किसने? लॉर्ड विष्णु जी ने। शंख से जो साउंड प्रोड्यूस होती थी, जब उसको बजाते थे तो उसमें से ओम की आवाज़ आती थी। तो माना जाता है कि शंख से भी म्यूज़िक की जनरेशन हुई, तो उसको भी म्यूज़िक का ORIGIN माना जाता है। और लॉर्ड शिवा, लॉर्ड शिवा का डमरू और रुद्रवीणा।
और शिव जी ने क्या है, शिव जी ने छः में से पाँच राग थे वो जो शिव जी ने दिए थे। इनमें से जो एक राग था वो दिया था माता पार्वती ने। अभी म्यूज़िक की बात हो रही है तो श्री कृष्ण जी फ्लूट बजाते थे, बांसुरी बजाते थे, जिसमें जिस जिस वक्त वो गोपियों से रासलीला करते थे, तो वो भी म्यूज़िक के ORIGIN में आता है। उसके बाद नारद जी की बीना, नारायण नारायण आप सभी ने देखा ही होगा, तो वो ये सभी को म्यूज़िक का ORIGIN माना जाता है कि ORIGIN म्यूज़िक का हमारी इंडियन मिथोलॉजी के अनुसार कि इसका ORIGIN हमारे देवी देवताओं ने किया है। अभी हम बात करते हैं DEVELOPMENT OF ART। तो आर्ट की डेवलपमेंट की बात करें तो सबसे पहले आता है एशियंट पीरियड। तो एंशियंट पीरियड में क्या है, एविडेंसेस है। जो आर्कियोलॉजिस्ट है उनके पास एविडेंसेस है कि pre historic rock art in India. Pre historic होता है मतलब उस समय की आर्ट जब टेक्स्ट नहीं थे, मतलब लिखने की कोई भी सुविधा नहीं थी, तो उसको बोलते हैं कि उस वक्त के एविडेंसेस अभी भी है। कार्विंग और ड्राइंग ऑन केव रॉक्स, गुफाओं पे पत्थरों पे कार्विंग करना, कार्विंग होता है नक्काशी करना, उसमें चित्र बनाना। ओल्डेस्ट एग्जाम्पल है भीमबेटका। जो भीमबेटका है ये क्या है, ये एक प्री हिस्टोरिक रॉक एग्जाम्पल है केव की। उसके बाद आता है हमारा इंडस वैली, यानी कि सिंधु सभ्यता वाला। इसमें क्या है, ये हड़प्पन पीरियड था। इसमें जो स्कल्पचर्स थे वो टेराकोटा से बनाए जाते थे। टेराकोटा होता है ब्राउन कलर की मिट्टी होती है, उसको गर्म करके तपा के जैसे ईंटें बनाते हैं उस तरह से बनाया जाता था, और ब्रॉन्ज से बनाया जाता था, पीतल से बनाई जाती थी। और इसमें क्या है, इसमें एडवांस टाउन प्लानिंग, टाउन्स की प्लानिंग की जाती थी हड़प्पा और मोहनजोदाड़ो में। अनदर एग्जांपल जो आज भी प्रेजेंट है जिसकी एविडेंसेस है वो है एक डांसिंग गर्ल, वो जो मोहनजोदाड़ो के टाइम की है, और एक ग्रेट बाथ। जो ग्रेट बाथ है इससे उस वक्त की सिविलाइजेशन का पता चलता है कि यहाँ पर घर थे और प्रॉपर मैनेजमेंट के साथ उनकी फॉर्मेशन हुई थी। जैसे गांव होता है कि बीच से रास्ता था, इधर उधर घर थे। उसके बाद है हमारा मौर्यन पीरियड। जो मौर्यन पीरियड है इसको अशोक पीरियड भी बोलते हैं। इस समय क्या था, बुद्धिस्ट रिलीजन ज़्यादा चर्चित चर्चा में था और लोग बुद्धिज़्म को अपना रहे थे। इसमें क्या था, दो तरह की फॉर्म थी, एक कोर्ट आर्ट फॉर्म थी और एक पॉपुलर आर्ट फॉर्म थी। जो कोर्ट आर्ट फॉर्म थी वो फॉर्म जो किसी जो रूलर है उसके कहने पे बनाई जाती थी, और जो दूसरी थी ये जनता के लिए बनाई जाती थी। जो कोर्ट आर्ट फॉर्म है इसमें है स्तूपास, पैलेसेस और पिलर्स। जो पिलर्स हैं, पिलर्स में पिलर्स के ऊपर एनिमल्स भी बनाया जाता था, किसी पिलर्स के ऊपर तो किसी पे कोई एनिमल्स नहीं बनाया जाता। आपने देखा होगा अशोका के टाइम में पिलर्स होते थे, स्तंभ होते थे, स्तंभ के ऊपर लॉयन या बुल की पेंट वो बनाई जाती थी, मूर्ति बनाई जाती थी। उसके बाद है केव्स। जो इसकी केव्स हैं, ये पॉपुलर आर्ट फॉर्म में है, ये जामाबाद बिहार में अभी भी इसके एविडेंसेस है। अगर हम स्कल्पचर्स की बात करें, उस वक्त की जो मूर्तियाँ थी वो आइडियलिज्म के, आइडियलिज्म पे बेस्ड थी, मीन्स उसमें मीनिंग होता था कुछ। उसके बाद जो इसके स्तूपाज है, जो कोर्ट आर्ट फॉर्म है, स्तूपाज होता है, जो बुद्धिस्ट लोग होते हैं वो मेडिटेशन में ज़्यादा बिलीव रखते हैं, तो वो मेडिटेशन करते रहते थे। तो उनके इर्द गिर्द मिट्टी का ढेर बना के उसको ढक के प्रॉपर गुंबद की तरह बनाया जाता था, उसे बोला जाता था स्तूपाज। उसके बाद है गुप्ता पीरियड। गुप्ता पीरियड को क्या है, गोल्डन एज ऑफ आर्ट बोला जाता है। माना जाता है कि इस एज में, इस पीरियड में जो आर्ट है वो सबसे ज़्यादा डेवलप हुई थी। जो गुप्ता पीरियड है ये चंद्रगुप्ता के टाइम का है। इस वक्त क्या था, जो आर्ट आर्टिस्ट थे वो एक्सेल्ट थे, एक्सीलेंस था उनमें, उनमें स्किल्स बहुत ज़्यादा थी। जो गुप्तास के वर्क थे उसमें केव्स थी, स्तूपास थे, टेम्पल्स थे। जो केव्स में है वो अजंता केव्स थी, जहाँ पर रॉक कट वो बनाई हुई थी, मोनेस्ट्रीज बनाई थी बुद्धिस्ट लोगों ने। स्तूपास थे, स्तूपास में एग्जांपल्स है धमेका और चकंडी का। उसके बाद है टेम्पल्स। टेम्पल्स भिटार गांव और दशावतार, ये दोनों यूपी में है और ये आज भी है। ये गुप्ता पीरियड की की एविडेंसेस है कि हाँ उस वक्त ऐसी कारीगरी की जाती थी। उसके बाद टेम्पल्स की बात करें गुप्ता पीरियड में, तो टेम्पल्स होते थे रॉक कट टेम्पल्स होते थे और, और होते थे रॉक कट टेम्पल्स जिनमें क्या है इंट्रिकेट स्कल्पचर्स होते थे, मीन्स बहुत ही जटिल कलाकारी की जाती थी। उसके बाद था रियल स्ट्रक्चर टेम्पल। जो ये रॉक कट टेम्पल थे, ये पूरी एक रॉक होती थी, पत्थर होता था, ये गुफा होती थी जिसमें बड़ा सा पत्थर, उसको इस तरह से नकाशा जाता था कि उसका टेम्पल बन जाए। और जो ये रियल स्ट्रक्चर टेम्पल थे, इसमें ऐसे था कि रॉक को तोड़कर उसके छोटे टुकड़ों को पत्थर में छोटे छोटे टुकड़ों में बांटकर उससे मंदिर का निर्माण किया जाता था। इसमें जो मंदिर है वो छोटे भी बनाए जाते थे गुप्ता पीरियड में। आगे बात करते हैं मिडिवल पीरियड की। तो मिडिवल पीरियड में क्या था, ये इंडो इस्लामिक आर्ट है। इंडो इस्लामिक मीन्स इस वक्त जो क्या है मुगल एम्परर्स या इस्लामिक कंट्री से जो रूलर थे वो भारत आ चुके थे। इसमें सबसे पहले था तुर्क। तो तुर्क ने क्या इंट्रोड्यूस किया था, आर्क और डोम्स वगैरह। डोम्स होता है गुंबद, जैसे आपने देखा होगा जो मस्जिद है उसके ऊपर जो गोलाई में होता है उसे बोलते हैं गुंबद। और आर्क आपने देखा होगा घरों में डाली होती है गोलाई में, उसे बोलते हैं आर्क। इसमें क्या था, जो कलर्ड बिल्डिंग है उनको कलर करने के लिए कोई पेंट का यूज़ नहीं, इनफैक्ट मार्बल का यूज़ किया जाता था, कलर्ड मार्बल का। ड्यूरिंग इस्लामिक पीरियड सरंगी और रबाब इंट्रोड्यूस्ड हुआ। जो सरंगी और रबाब है ये एक म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट है। और उस वक्त अमीर खुसरो जी आए, उन्होंने न्यू राग्स दिए और कवालीज वगैरह आई मुगलों के पीरियड में। उसके बाद जो वाइट मार्बल है उसका यूज़ किया जाता था बिल्डिंग मटेरियल में, जिसका सबसे बेस्ट एग्जाम्पल है ताजमहल, जो शाहजहाँ ने बनाया था।
उसके बाद है मॉडर्न पीरियड। मॉडर्न पीरियड में आगे दो टाइप्स के, इंडो गोथिक और नियो रोमन। इंडो गोथिक में क्या है, गोथिक जो नाम आया है ये आया है यूरोपियन एक ट्राइब होती थी जो भारत आई थी और उनसे प्रेरित होकर जो जो कलाकारियाँ की गई उसे बोला गया इंडो गोथिक। ये ब्रिटिश इन्फ्लुएंसेस थी से थी। इसमें क्या है, इसको विक्टोरियन पीरियड भी बोला जाता था। इसमें क्या था, लार्ज वॉल्स बनाई जाती थी, बड़ी बड़ी ऊँची ऊँची भारी दीवारें बनाई जाती थी, खिड़कियाँ बहुत बड़ी बड़ी बनाई जाती थी, चर्च बनाए जाते थे। चर्च में क्या है, क्रूसीफाइड आर्ट की जाती थी। क्रूसीफाइड आर्ट होती है जिसमें जैसूस को टांगा जाता है ऊपर किलों के ऊपर। उसके बाद है इसमें जो बनाने के लिए स्टील, आयरन और पोर्ट कंक्रीट का यूज़ करते थे। ऑनियन टाइप डोम्स बनते थे, मतलब जो डोम्स जो, जो गुंबद होते थे वो ऑनियंस की शेप्स की, उसकी गोलाई थोड़ी ऑनियन की शेप की आ जाती थी, मीन्स थोड़ी स्फेरिकल टाइप। उसके बाद पिनेकल्स, पिनेकल्स होता है ऊपर जो शिखर होता है, मतलब कि बहुत लंबे लंबे बनाए जाते थे, टावर्स बनाए जाते थे। ये था ब्रिटिशर इन्फ्लुएंसेस का। एक इसकी एग्जांपल है gate of gateway of India जो मुंबई में है, और विक्टोरियल मेमोरियल हॉल जो कलकत्ता में है, जो इसकी एविडेंसेस है मॉडर्न पीरियड के, जो ब्रिटिशर्स के टाइम की थी। उसके बाद था न्यू रोमन स्टाइल। जो न्यू रोमन स्टाइल है इसे क्लासिकल स्टाइल भी बोलते हैं। ये 1911 के बाद आया था। इसका फोकस मेनली क्या था कि बिल्डिंग्स को क्या है, सर्कुलर बनानी है। फॉर एग्जांपल जो हमारा पार्लियामेंट है उसकी आप शेप देखो तो वो सर्कुलर शेप में है। इसका मेन फोकस क्या रहता था कि सिंप्लिसिटी और अपटर्न्ड डोम, जो डोम होंगे वो अपटर्न्ड होंगे, जैसे कि हमारा सुप्रीम कोर्ट है, ये सुप्रीम कोर्ट इसकी एग्जांपल है। उसके बाद आता है post independence period. Post independence period की बात करें तो क्या है, जो मॉडर्न इंडियन आर्ट है उसमें क्या है, अब इन्फ्लुएंस दिखाई देता है वेस्टर्न स्टाइल्स का, या कोई भी आए, मुगल्स आए या फिर ब्रिटिशर्स आए, उनका जो इन्फ्लुएंस है वो उनमें दिखाई देता है। अब क्या है, इसकी डेवलपमेंट की बात करते हैं कि आर्ट की डेवलपमेंट कैसे हो रही है अभी पोस्ट इंडिपेंडेंस आफ्टर 1947। तो बहुत सारे प्रोग्राम ऑर्गेनाइज किए जा रहे हैं जहाँ पर कंपटीशन किए जाते हैं बच आर्टिस्ट के बीच में। पेंटिंग कंपटीशन होता है, म्यूज़िक कंपटीशन होता है, डांस कंपटीशन होता है। बहुत सारे रियलिटी शोज़ चलाए जा रहे हैं, जैसे इंडियाज़ गॉट टैलेंट है, डांसिंग शोज़ है, वॉइस ऑफ पंजाब है, राइजिंग स्टार है, जहाँ पर क्या है आर्टिस्ट को अपनी कला दिखाने का मौका मिलता है और उन्हें क्या है वर्ल्ड वाइड रिकॉग्नाइजेशन मिलती है। और कई तरह के कोर्स चलाए जा रहे हैं, जैसे फाइन आर्ट्स में कोर्स हैं, म्यूज़िक में कोर्स है, डांसिंग में है, ड्राइंग में है, पेंटिंग में है। अगर कोई किसी का इंटरेस्ट है आर्ट में तो वो इन कोर्स को परस्यू कर सकता है। आगे इसमें मास्टर्स कर सकता है और इसमें रिसर्च वगैरह कर सकता है। जो लेवल है आर्ट का इंडिया में वो डे बाय डे डेवलप हो रहा है। इसे वर्ल्ड वाइड रिकॉग्नाइजेशन मिल रही है, इसे प्लेटफॉर्म मिल रहे हैं आर्टिस्ट को अपनी कला दर्शाने का। तो ये था development of art in India. हमने उसके ORIGIN के बारे में पढ़ा और हमने उसकी डेफिनेशन पढ़ी, उसकी वो कहाँ से डिराइव्ड हुआ, और हमने पढ़ा आज इसके डेवलपमेंट के बारे में। तो आज के लिए इतना ही था। Thanks for watching. Video अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें।